एक एक्जामपल लेते हैं और इस एक्जामपल में चार दोस्त आपस में एक बढ़िया बॉंड सेयर करते हैं लेकिन उसमें एक दोस्त बेरोजगार है जिसको काम नहीं मिल रहा है और दूसरा दोस्त छोटा मोटा काम करता है लेकिन वो हमेशा पैसे की तंगी में रहता है त फोर्थ जो दोस्त है अधित बड़ा विजनसमेन है जो पहला जो पियरोजगार उससे मंगा यार मेरे पास पैसे नहीं है इस टाइम मुझे आइफोन चाहिए मुझे यार एक लाख रुपे तू करजा दे दे उसके पास दूसरी ने दूसरा उसके पास जाता है बोलता है यार मेरी नौकरी ओकरी तो चल रही है लेकिन बहुत अच्छे से घर नहीं चल रहा है मुझे ज़रा सोफा और टीवी कुछ घर में रिनोवेट करना है खरीदना है मुझे कुछ पैसे दे दे तीसरा जो दोस छोड़ा बेरे को थोड़ी पैसे चाहिए लेकिन मैं अपनी सौप को बढ़ा कर रहा हूँ क्योंकि मैं मेरे पस कस्टेमर बहुत जादा है और मैं सभाल नहीं पा रहा हूँ मेरे पस expansion के पैसे नहीं है लेकिन मैं करता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरा outflow और मेरा सारा कुछ income सब कुछ बढ़ जाएगा अब जो fourth दोस्त है वो बहुत technical है और उसने life देख रखी और practical है उसने पहले ही सरत रखा था ऐसे यार हम पैसे खा पी लेंगे साथ साथ लेकिन दोस्ती पैसो की नहीं अब मुझे बताईए आप लोग वो जो fourth दोस्त है वो किसको पैसे offer करेगा किसको दे सकता है क्या चारों को दे देगा क्या वो किवल एक को देगा तीन को नहीं देगा क्या दो को दे सकता है क्या तीन को दे सकता है या थोड़ा थोड़ा चारों को दे देगा और देने के बाद एस्यूम कर लेगा कि यार अब पैसे वापस नहीं आएंगे कोई बात नहीं आगए तो आगए नहीं आए तो नहीं आएंगे क्लियर आंसर है कि वो थर्ड वाले को देगा जो बिजनेस एक्सपेंशन के लिए लोन लेना चाहरा है ये चोटा सा जो स्टोरी है वो अपने आप आपको समझाने के लिए है कि कैसे आप जब किसी चीज का उधार लेते हैं किसी चीज से आप कोई अपना घर में पर्सनल लोन लेके या कोई और लोन लेके या फ्रेंड से बोरो करके या रिलेटो से बोरो करके आप उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं तो कौन सा सेक्योर है, कौन सा अच्छा है, कौन सा बुरा है तो दोस्तो मेरा नम धनेंज है इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि personal expenses को कैसे हम manage करें personal finance को कैसे हम growth करें growth दे तो बहुत ही unplanned video है ऐसा planned video नहीं है तो सब के लिए है यह ऐसा मन सोचना कि यह किसी particular section को ध्यान में रखके बनाया गया है मैं ऐसे videos personal experience से ही बनाता हूँ इस पर research कम ही करता हूँ क्योंकि life में 20-22 साल का मेरा अपना professional experience है जिसमें बहुत सारे interaction, 10 साल का से मेरा अपना काम है तो इतने सारे interaction हुए कि चीज़ें समझ में आ गई है अब मैं बताता हूँ आपको personal experience, personal growth, personal finance, personal जो business है, loan है उनको कैसे हम manage करेंगे इस पर हम लोग बात करने वाले हैं तो point number one point number one यह है कि सबसे पहले मैं हर वीडियो में बोलता हूँ आपने अपने दोस्ते सिर्फ इसलिए पैसा मांगा कि आपको iPhone चाहिए क्योंकि लोगों को society में दिखाना है आपको दोस्तों अभी तक आपके अंदर इतनी भी self respect नहीं जागी कि तीन दोस्त मेरे काफी आगे निकल चुके हैं और उसमें एक तो बहुत पैसे वाला है एक बिजनस कर रहा है एक जॉब कर रहा है उसके बाद भी आप उनके साथ पैठे हुए है टाइम स्पेंड कर रहा है बट अभी तक आपने उनसे सीखा नहीं और उपर से उनसे करजे लेने आ गए अगर आप इस तरह के दोस्त हैं तो प्लीज इमेडियेटली आपको अपने उपर काम करने की जरुवत है सेल्फ रियलाइज करने की जरुवत और शायद आपको एक रुपया भी फाल्तु का वेस्ट करने का अधिकार नहीं है आप अपने उन सारे दोस्तों से ट्रिक लो उन सारे दोस्तों से काम मांग सकते हो जो सबसे ज़्यादा पैसे वाला उससे आप जाब मांग लो और ये सारा जाब मांगना बलकि बेटर होगा as compared to उससे उधार मांगना दूसरे दोस्त के जाते हैं आप लाइफ में success नहीं कर पा रहे हो ठीक ठीक जाब है आप renovation के लिए मांग रहे है और सोफे के लिए मांग रहे हो दो ही region हो सकते है या आपको अपनी family से pressure होगा wife से pressure होगा spouse से या आप खुद influenced होंगे अरोसी पडोसियों से या रिस्तधारों से इन दोनों केस में जबाब है बिलकुल गलत आपको ऐसा नहीं करना है आपको अपने इंकम बढ़ाने जिसके लिए बहुत सारे वीडियोज बनाता हूँ मैं और आपको खुछ सोच रहा है आप अपने इंकम बढ़ाएए आप अपने एकस्पेंडीचर को कम करिए और आपने स देखिए और उसके बाद अपने सेल्डी इंक्रीज करिए ये चीजें बिलकुल मत मानिये अगर आपके घर में कोई मेडिकल इमर्जनसी आ गई है तो मांगिये लेकिन ऐसी चीज़ों के लिए सोफा लेना है बाके चीज़े लेना है इसके लिए बिलकुल मत मानिये उसके चाहिए कि अब उस पैसे को लेके बेनास एक्सेंशन करें और जल्दी से जल्दी अपने दोस्त के पैसे को चुकाए और इंट्रेस्ट भी दे तो इस वीडियो से हम लोग चार दोस्तों की कहानी समझ में आई हमारे कैसे आप को उन चारों में से आप कौन हो आप कौन से वाले दोस्त हो ये आपको जाना होगा और उसके बाद उसी एकॉर्डिंग मेरी सलाथ पे आपको काम करना चाहिए खुद से भी आप सोचे यही आंसर निकल के आएगा तो इस वीडियो थैंक यू वेरी मुच बबाए ठीक केर